क्या आप भी प्रेग्नेंसी प्लान कर रहे हैं? अगर आप प्रेग्नेंसी प्लान कर रहे हैं तो आपको कौन कौन सी tablet को यूज़ में लेना चाहिए? आपको vitamins लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? अगर आप vitamins tablet लेना चाहते हैं तो आपको कौन सी मल्टीविटामिन्स tablet लेना चाहिए? नहीं, कौन सी मल्टीविटामिन tablet लेना चाहिए जो कि एग्स की क्वालिटी एंड स्पर्म की क्वालिटी के लिए अच्छे होने चाहिए, जिससे कि आपको तुरंत प्रेग्नेंसी कंसीव हो जाती है और जो कि एक बेबी की हेल्थ के लिए भी अच्छा रहती है। अगर मल्टीविटामिन tablet आप ले रहे हैं तो आपको कौन सी मल्टीविटामिन्स लेने चाहिए और कितने समय के लिए लेने चाहिए, ये सभी लोग आजकल पूछते हैं। दिन में कितनी बार लेना चाहिए और vitamins लेना इतना ज़रूरी क्यों होता है, आजकल लोग इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा पूछते रहते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि हम डाइट अच्छे से ले रहे हैं, फ्रूट ले रहे हैं, नट्स ले रहे हैं, वेजीज ले रहे हैं और प्रोटीन ले रहे हैं, तो हम वहाँ पर सारे न्यूट्रिएंट्स ले रहे हैं, पर vitamins लेना क्यों ज़रूरी हो जाता है? तो चलो स्टार्ट करते हैं कि मल्टी मल्टी vitamins tablet जो होती है वो हमें कब कब लेनी चाहिए, क्यों लेनी चाहिए और कैसे लेनी चाहिए। तो प्लीज़ वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिए और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। प्रोटीन और vitamins हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी न्यूट्रिएंट होते हैं। ये हमारी बॉडी डेवलपमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। यह आपकी एग्स और स्पर्म्स की क्वालिटी को मेंटेन रखने का काम करती है। उसकी ग्रोथ, उसकी डेवलपमेंट को अच्छा करने में यह काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। आपकी बॉडी में जो हर एक कोशिका होती है, हर एक सेल होती है, उसके लिए प्रोटीन और vitamins बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। काफ़ी सारे ऐसे केसेस होते हैं जिनमें कि pregnant pregnancy काफ़ी ज़्यादा लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होती है, वह कंसीव नहीं कर पाते हैं, तो उनके लिए एक बहुत अच्छा सोर्सेज होता है मल्टीविटामिन का। काफ़ी ज़्यादा बॉडी में इसकी डेफिशिएंसीज पाई जाती है और काफ़ी सारी ऐसी फीमेल्स होती है जिनको नीड होती है। अगर हम हमने देखा है कि हमने उन्हें जब मल्टीविटामिन्स tablets जब प्रिस्क्राइब की तो उन्हें काफ़ी जल्दी प्रेग्नेंसी कंसीव हो हो जाती है। और जिन फीमेल्स को अगर हमने प्रोटीन सजेस्ट किया है तो उससे भी उनकी प्रेग्नेंसी कंसीव होने में उनको काफ़ी ज़्यादा चांसेस हुए हैं, काफ़ी ज़्यादा चांसेस मिले हैं, उनको प्रेग्नेंसी कंसीव हुई है। प्रोटीन और vitamin जो होते हैं उनसे बॉडी की जो बॉडी सिस्टम होता है और जो एंड सेल्स के काम करने की क्षमता काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और इससे स्पर्म और एग्स की क्वालिटी बढ़ जाएगी, काम करने की क्षमता उनकी बढ़ जाएगी और आपकी प्रेग्नेंसी ठहर जाएगी। इसीलिए आपकी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स और मिनरल्स काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो, हो जाते हैं। न्यूट्रिएंट्स के हमेशा दो पार्ट्स होते हैं, एक micro nutrients and macro nutrients.
मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में क्या क्या आएगा तो मैं बताती हूँ। मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में फ़ैट और प्रोटीन, और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में आएगा vitamins एंड मिनरल्स। तो vitamins में आपकी बॉडी को जो ए डी ई के vitamins होते हैं एंड vitamin बी कॉम्प्लेक्स, ये सारे vitamins आपकी बॉडी को वर्क कराने के लिए आपकी बॉडी को ज़रूरी होते हैं। ये आपको फूड से इंटेक लेने हैं या फिर आपको vitamins के द्वारा आपको आपकी बॉडी में पहुंचाने हैं। यह आपके मेटाबॉलिज्म को एक्टिव बनाने का काम करते हैं। कभी-कभी आपने देखा होगा कि आप मल्टीविटामिन्स tablet ले रहे हैं और आपका वेट लॉस होता है, तो आपका मेटाबॉलिज्म वहाँ पर रेगुलर रहेगा। तो इन सभी vitamins को आपको यूज़ में लेना है और ज़रूरी नहीं कि सारे vitamins आपको tablets के ज़रिए ही आप यूज़ में ले। काफ़ी सारे ऐसे vitamins होते हैं जो आपको फूड के द्वारा इंटेक करने पड़ते हैं। और आपने देखा होगा कि vitamins tablet लेने के बाद आपको बॉडी में एक्टिवनेस एंड स्ट्रॉन्गनेस फील होती है एंड आपकी बॉडी काफ़ी अच्छे से वर्क करने लग जाती है, आपका सिस्टम काफ़ी अच्छे से वर्क करने लगता है। एग एंड स्पर्म के लिए इनकी क्वालिटी को डेवलप करने के लिए एंड इंक्रीज़ करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। एंड इससे देखा होगा कि आपने काफ़ी सारी pregnant pregnancy कंसीव होने में कंसीव होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए इन सभी चीज़ों के लिए आपको मल्टीविटामिन्स tablet को लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अब रहा क्वेश्चन कि अगर आप pregnancy कंसीव कर रहे हैं तो इसमें मेन इंग्रेडिएंट्स क्या-क्या होने चाहिए। Folic acid and vitamin A D E K B complex. इसके अलावा आपको ऐसी मल्टीविटामिन्स को सेलेक्ट करना चाहिए जिसके अंदर फॉलिक एसिड एंड कोक्यूटेन हो। अब फॉलिक एसिड एंड कोक्यूटेन काम क्या करता है? अगर आपकी pregnancy कंसीव करने के लिए अगर एज बढ़ती जा रही है, अगर आप 25 या 30 साल के बाद अगर pregnancy कंसीव कर रहे हैं तो आपकी बॉडी से कोक्यूटेन आपकी बॉडी से कम होता चला जाता है। तो स्पेशली अगर आप 30 के बाद अगर pregnancy कंसीव करना चाह रहे हैं, प्लान कर रहे हैं, तो आपको कोक्यूटेन लेना ही चाहिए होता है। तो यह वर्क कैसे करता है? जब आपकी ओवरी होती है, यह आपकी फॉलिकल से अंडे को रप्चर करने एंड ओवुलेशन टाइम पे जो फॉलिकल से अंडे के रप्चर होने के लिए जो एनर्जी चाहिए होती है उसे इंक्रीज़ करता है। कभी-कभी आपने देखा होगा कि आपकी बॉडी में एग्स पूरी तरीके से बनते नहीं हैं, अगर बनते हैं तो उन एग्स को रप्चर करने के लिए आपको इंजेक्शन्स लेने पड़ते हैं, तब जाकर वह रप्चर होता है। और कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि वह इंजेक्शन लेने के बावजूद भी रप्चर नहीं होते हैं। अगर आप प्रॉपर वे में अगर आप आपकी बॉडी को कोक्यूटेन अगर ले रहे हैं तो ये आपकी बॉडी में एग्स को अच्छे से बनाएगा और रप्चर करने में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। इसी प्रकार स्पर्म के लिए यह कोक्यूटेन यह स्पर्म की मोटिलिटी को इंक्रीज़ करता है, जो कि स्पर्म फैलोपियन ट्यूब तक जब जाता है तो यह इसकी गति को बढ़ाता है। अगर बोला जाए तो वजाइना से फैलोपियन ट्यूब तक जाने की जो स्पीड होती है उसको यह बढ़ाता है।
तो कोक्यूटेन हस्बैंड एंड वाइफ दोनों में अच्छे से हेल्प करता है। तो जब आप vitamin सेलेक्ट कर रहे हैं तो उनमें कोक्यूटेन होना ही चाहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करना फ्रेंड्स। Thank you.